Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका भाषा भारती कक्षा 7वीं का। यहाँ पर आपको संपूर्ण हल देखने वाले हैं, जो आपको यहाँ पर पुस्तक मिली हुई है, इसको हम भरने वाले हैं 2023-24 के लिए। यदि आपने इसके संपूर्ण पार्ट नहीं देखे हैं हल सहित, तो आपको वीडियो के लास्ट में यहाँ पर सही वीडियो मिल जाएंगे, जिसमें पार्ट 1 से लेकर आपके टोटल जितने पार्ट हैं संपूर्ण हल कराया गया है। तो इसका हम पहले यहाँ पर पहला पार्ट देखने वाले हैं। तो पहला अध्याय देखिए क्या दिया गया है। इसके पहले अध्याय का नाम हमारा होने वाला है मेरी भावना। इसका हम हल देखने वाले हैं इस वीडियो में, और आपको यहाँ पर सभी संपूर्ण हल सहित लास्ट में वीडियो मिल जाएगा। तो देखिए पहला प्रश्न हमारा क्या दिया है, यहाँ पर बहुविकल्प ये प्रश्न दिए गए हैं। तो पहला हमारा यहाँ पर लिखा है हृदय का कौन सा भाव होना चाहिए, हृदय में कौन सा भाव होना चाहिए। तो ऑप्शन लिखा है पहला प्रेम, यहाँ पर द्रोह, कृतघ्नता या फिर क्रोध। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लिखेंगे ए और यहाँ पर लिखना है ए डालकर प्रेम। इस प्रकार से आपको आंसर लिख लेना है। साथ में भरते चलिएगा। इसके बाद सेकंड पढ़ते हैं, कविता में सौंदर्य उत्पन्न करते हैं। तो कविता में सौंदर्य उत्पन्न करने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन रस, छंद, अलंकार या फिर संधि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पर अलंकार, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो अच्छे से इसको लिखते चलिए। अब इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। आशा है कि आपने अच्छे से इसको टिक लगा लिए होंगे। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा दिया गया यहाँ पर तीसरा। तो तीसरा प्रश्न देख लीजिए क्या दिया गया है। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न दिया गया है, मेरी भावना कविता में कवि के अनुसार किसकी सेवा करनी चाहिए। तो यहाँ पर मेरी भावना कविता में कवि के अनुसार गुणवान व्यक्तियों की सेवा करनी चाहिए। ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर 3 का। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा चौथा, अप्रिय कटु कठोर शब्द नहीं हो कोई मुख मुख से कहा करें, उक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दी गई पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। कौन सा है? अनुप्रास अलंकार। आशा है कि आपने अच्छे से इसको लिख लिया होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर पाँचवा। क्या दिया गया है? पांचवा प्रश्न, मेरी भावना कविता में कवि इस जीवन में कौन सा कार्य करना चाहता है। तो इसका आंसर दिया है, मेरी भावना कविता के कविता के भावार्थ में कब यहाँ पर कवि इस जीवन में, यहाँ पर कवि लिखा है वह लगाना है, कवि इस जीवन में निस्वार्थ भाव से उपकार करना चाहता है। ठीक है, तो यहाँ पर यह आंसर हो जाएगा इसका। अगला है इसका दिया गया है प्रश्न नंबर छठवां, मेरी भावना कविता में कवि किससे दूर होना चाहता है। मेरी भावना कविता में कवि मोह और कटु शब्दों से दूर होना चाहता है। तो ये हमारे प्रश्न यहाँ पर पाँचवें और छठवें का आंसर हो चुका है। अगला प्रश्न देखते हैं सातवां। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर 7, इसको अच्छे से देख लीजिए क्या लिखा है। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से इसको देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर 7।
मेरी भावना पाठ का आपके जीवन पर क्या प्रभाव होगा, अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए, मेरी भावना पाठ में हम एक दृढ़ निश्चय, नैतिकता जैसे मूल्यों को ग्रहण कर सकते हैं जिसका हमारे जीवन में अच्छा प्रभाव पड़ेगा। तो ये हमारा प्रश्न नंबर सेवन का आंसर है लघु उत्तरीय का। तो इसको अच्छे से लिख लीजिए बच्चों। इसके बाद अगला देखते हैं क्या दिया गया हमारा एट। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर एट। तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। आठवां प्रश्न क्या दिया है बच्चों, तो यहाँ पर रखा मैत्री भाव जगत में मेरा सब जीवों से नित्य रहे, उक्त पंक्ति का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए इसका मतलब इस संसार में हमारा सभी जीवों के प्रति मित्रता पूर्ण व्यवहार रहना चाहिए, इस पंक्ति द्वारा कवि का यही कहना है। तो यहीं पर कहना चाहते हैं कवि क्या कहना चाहते हैं कि इस संसार में जो सभी जीव हैं उनके प्रति हमारा व्यवहार मित्र समान होना चाहिए। अगला प्रश्न दिया है नौवां। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर नौ। रहे भावना ऐसी मेरी सरल सत्य व्यवहार करूं का भावार्थ अपने शब्दों में लिखना है। तो देखिए, दूसरों की उन्नति और विकास को देखकर मुझे प्रसन्नता हो, कभी भी मेरे मन में उनके लिए जलन का भाव ना रहे। जहाँ तक मुझसे संभव हो सके मैं अपने इस जीवन काल में दूसरों की भलाई में लगा रहूँ। तो ये सवाल यहाँ पर मतलब प्रश्न नंबर नौ का आंसर है। इसको अच्छे से नोट डाउन करते चलिएगा। इसके बाद प्रश्न नंबर देखते हैं हम दस, जो यहाँ पर इस प्रकार से दिया गया है। प्रश्न नंबर दसवां दिया गया है, देखिए, मेरी भावना कविता में कवि ने किन किन पर साम्य भाव रखने की बात कही है। तो उत्तर दिया गया है आपको, यहाँ पर एक बार ही लिखना था। यहाँ पर इस कविता में कवि ने दुष्ट, निर्दयी एवं यहाँ पर कुमार्गों यानी गलत रास्तों पर चलने वालों के प्रति साम्य भाव की भावना रखने की बात कही है। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं हम ग्यारहवां। तो ये रहा हमारा ग्यारहवां प्रश्न दीर्घ उत्तरीय का। तो इसको अच्छे से देख लीजिए। देखिए क्या लिखा है, मेरी भावना कविता का भावार्थ अपने शब्दों में लिखना है। मेरी भावना कविता में कवि ईश्वर से अपने लिए अच्छी भावनाओं की कामना करता है। कवि प्रतिकूल या अनुकूल दोनों परिस्थितियों में धैर्य रखने की शांति यहाँ पर शक्ति की प्रा-, प्राप्ति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता है। तो ये हमारा प्रश्न नंबर ग्यारहवां हो चुका है बच्चों, इसको अच्छे से भर लीजिएगा। इसके बाद हम प्रश्न नंबर बारहवां देखते हैं इसका। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर बारहवां जो हमारा लास्ट है इसका।
तो इसमें क्या लिखा है अच्छे से पढ़ लीजिए। यहाँ पर लिखा है प्रश्न हमारा बारहवां, सत्य एवं परोपकार की भावना से संबंधित कोई कहानी अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए ये रहा इसका आंसर। तो यहाँ पर लिखना स्टार्ट करिए अच्छे से और इसको एंड तक लिख लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर आपको पढ़ के सुना देता हूँ क्या लिखा है। एक चरवाहा अपनी भेड़ बकरी के साथ समुद्र के किनारे बैठा था। चरवाहा बैठे बैठे आसमान देखते हुए कुछ बोल रहा था। इस तरह हर दिन चरवाहा आसमान देख में देखते हुए बात किया करता था। यह सब एक जलपरी देख रही होती है। जलपरी उस चरवाहे की यह कोमल स्वभाव पर मोहित हो जाती है और जलपरी उस चरवाहे से अपने मन की बात करती है। चरवाहे ने कहा, मैं तो शादीशुदा हूँ। तब जलपरी ने कहा, कोई बात नहीं, लेकिन मैं तुम्हें से तुम्हें ही दिखाई दूंगी, किसी और को दिखाई नहीं दूंगी। मैं तुम्हारी हर कोई इच्छा पूरी करूंगी, लेकिन यह बात किसी और को नहीं बता सकते तुम। चरवाहे ने तुरंत जलपरी के साथ शादी कर ली। चरवाहा बहुत कुछ था, यहाँ पर खुश था, कुछ की जगह यहाँ पर लिखें खुश था। उसी उसी उसकी हर कोई इच्छा पूरी होने लगी। लेकिन एक दिन चरवाहा अपनी पत्नी के साथ घर में लड़ाई करता है और कहता है कि मैं मैंने दूसरी शादी कर ली है, मुझसे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। यह कहते ही जलपरी चली गई। चरवाहा अब दुखी हो गया। तो ये हमारी इसकी कहानी थी। तो अच्छे से पूरा कंप्लीट कर लीजिएगा। यहाँ पर प्ले लिस्ट दिख रही होगी आपको, कक्षा सातवीं के सभी यहाँ पर हिंदी के टॉपिकों का हल कराया गया है, तो उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।